प्रधान मंत्री जी के अंदर हिम्मत है तो वो सामने आकर कहें कि आपके सामने आकर कहें कि पाक सालों में उनको जानकरी नहीं है कि यहाँ पे छुट्टे जानवर की समस्या है अरे कौन सी दुन में रह रही है कौन सी दुनिया में मस्त है अरे उत्तर प्रदेश में आप एक किलो मीटर चल जाएए चलिए गाही से मत आईए हेलिकॉप्ट मुख्यमंत्री जी की हिम्मत कैसे हुई कि 12 लाक सरकारी पर खाली रखे इनोंने हिम्मत कैसे हुई कि आपको 70 लाक रोजगार की गोशना और वचन देके 4 लाक रोजगार नहीं बनाए कैसे हिम्मत हुई आपने हिम्मत दी नाराज हूँ मैं आपसे शिकायत है मेरी आपसे आप इस धर्म और जाती के जाल में फशे हुए हो और इस जाल में जब तक फशे रहोगे तब तक इसी तरहे से ये प्रधान मंत्री जी मुक्य मंत्री जी इनके तमाम मंत्री आकर आपके सामने कहेंगे धर्म की बात करेंगे जाती की बात करेंगे आपकी विकास की बात कभी नहीं करेंगे, विकास होगा इनका, सत्ता में आएंगे ये, फूलेंगे फलेंगे इनके बड़े बड़े उद्योग पती मित्र, विकास आपका नहीं होगा, तो आज मैं यहां खड़ी होकर आपको बताने आए हूँ, आखे खोलिए, नींद से जागिए, जागरक हो जाएए आप नौजवान हो, इस देश का भविश्य हो आप, समझदार हो, माता पिता ने आपको बाब मेहनत से पढ़ाया है, मैं जानती हूँ, जब मैं गरीब से गरीब घर में जाती हूँ, मुझे बताया जाता है कि दीदी हमने बहुत मेहनत से इनको शिक्षित किया, मैं गरीब से गरीब महले में जाती हूँ, लखनाओं के महले में, मैं गई वाल्मी की महले में, सफाई कर्मचारियों ने मुझे पताया कि दीदी जो भी है, बहुत मेहनत की लेकिन इनको पढ़ाया है हमने, आई टी आई पढ़े थे, मे की थी, बी एस सी की थी,